कौन से ऐसे स्टेप्स हैं, कौन सी ऐसी ऐसा तरीका है जिससे हम अपने इरदय के मैल को दूर कर सकते हैं तो कहा गया नौ तरीके हैं अपने इरदय को साफ करने के, स्वच्छ करने के जिसको कहते हैं नवदा भगती क्या कहते हैं? जोड से बोलो और जोड से बोलो, अब मुझे सुन, आपस में मत सुन, उसे कहते हैं नवदा भक्ति, नौ प्रकार की भक्ति हैं, नौ प्रकार के स्टेप्स हैं, जिन पर चड़ने से, जिन पर चलने से, हमारे रिदय की स्वच्छता की जा सकती है, कौन कौन से हैं, भागवत अनुसार जो नवदा भक्ति है, वो इस प्रकार है, कि शवनम कीरतनम विष्णोहस्मरनम पादसेवनम, अर्चनम, वन्दनम, दास्य सक्ष्य आत्मनिवेदनम, ये नौ प्रकार की भगवान की भक्ति हैं, नौ प्रकार के ये स्टेप्स हैं, जिनको करने से हम अपने चित को प्रबुद्ध कर सकते हैं, उसको स्वच्छ कर सकते हैं, पहली भक्ति कौन सी है? श्रवनम, भक्ति के नौ अंग हैं, जिसको भगवान को पाना उसको ये नौ की नौ करने पड़ते हैं, ये नौ जो चरन है भक्ति के, इनका मिश्रन करके ही व्यक्ति, थोड़ा सा हो सकता किसी का श्रवन में जादा रूची हो, किसी की किरतन में जादा रूची हो, किसी को भगवान के अर्चना करने में जादा बड़िया लगता हो, लेकिन शास्त्र कहते जब जीवन में शवन आ गया तो अपने आप किर्तन भी आ जाएगा किर्तन आ गया तो अपने आप स्मरन भगवान की याद भी आ जाएगे और स्मरन आया तो अपने आप अर्चन वंदन दास से आत्म यह सारे स्टैप जो सारी भक्ति हैं यह क्रम से आने लग जाएंगे